दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं कि अच्छा fundamental stock सबसे कम टाइम में कैसे चुने, जिसको कोई नॉलेज नहीं, जिसको कुछ नहीं पता, कुछ भी नहीं जानता, फिर भी वो चाहता है कि मैं एक ऐसा stock चुनूं जो बेकार ना हो, जो बिल्कुल वेस्ट ना हो, जिसकी कोई कीमत ना हो। हर कोई बंदा ये चाहता है कि मैं अपनी तरफ से ऐसा stock परचेज करूं, ऐसे stock में पैसा लगाऊं जो एक बहुत अच्छा मुझे आगे जाके रिटर्न दे, राइट। तो आज इसी के बारे में बात करेंगे। namaskar dosto, आप देख रहे हैं Trading Chanakya यूट्यूब चैनल। चलिए शुरू करते हैं और बात करने वाले हैं कि आप अच्छा fundamental stock को बहुत ही कम समय में बिना किसी नॉलेज के कैसे सिलेक्ट करें। तो इसका बड़ा ही सिंपल सा मैं आपको एक आंसर दूंगा। आप क्या कर सकते हैं, सबसे पहले क्या करेंगे, आप गूगल पे जाएंगे और एक बहुत ही अच्छी साइट है जिसमें काफ़ी कुछ सीखने को मिलता है, money कंट्रोल। आप money कंट्रोल को सर्च करिए। जब आप वेबसाइट को खोलेंगे तो ऊपर आपको ये दिख रहा होगा म्यूचुअल फंड्स का, तो आप इसको एक बार क्लिक करिए। दोस्तों यहाँ म्यूचुअल फंड की काफ़ी सारी रेटिंग्स दिखेंगी आपको इक्विटी की। अगर इक्विटी में आप लगा रहे हैं पैसा तो ये देखिए, जो रैंक वन हो भाई, जिसने सबसे ज़्यादा रिटर्न दिया है तो आप उसको सिलेक्ट कर सकते हैं। जैसे कोटक सेलेक्ट है एंड ये आई सी आई सी प्रो है, तो इनमें से किसी को भी आप एक सिलेक्ट कर सकते हैं जो अच्छी रैंक का हो। चलिए हम आई सी आई सी को एक बार सिलेक्ट करके देखते हैं। आप इसको क्लिक करेंगे तो ये कुछ परफॉर्मेंस दिखेगी आपको पिछली, very good performance in category and year wise performance आपको दिखेगी। तो आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पर देखिए नीचे आपको पोर्टफोलियो के अंदर एक होल्डिंग्स दिखाएगा, ये होल्डिंग, आप इन होल्डिंग को क्लिक करेंगे तो जो इन्होंने शेयर परचेज करे हुए हैं वो सारे शेयर्स आपको दिख जाएंगे। अब ये आप देख रहे हैं पूरी list, Axis bank, IOC, Tata Motors, Cipla, ONGC, Sun Pharma, Hindalco, HCL Tech. तो ये जितने भी शेयर है दोस्तों, ये हाई क्वालिटी के शेयर है, जिन्हें कहते हैं ना गुड fundamental स्टॉक्स, ये सारे वो स्टॉक्स हैं।
अब ये जो स्टॉक्स इन्होंने सेलेक्ट करे हैं, ये हाईली क्वालिफाई फंडामेंटलिस्ट जो अच्छे मार्केट की परख रखने वाले हैं, उनके द्वारा सेलेक्ट किए गए हैं। क्योंकि इनको पाँच हज़ार, दस हज़ार, पंद्रह हज़ार, पचास हज़ार, पाँच लाख, दस लाख नहीं लगाना, इनको अरबों रुपया लगाना है। अगर आप देखेंगे तो एक एक stock पे एक सौ तिरसठ करोड़, एक सौ अड़तालीस, एक सौ सत्रह, सौ, ninety seven, eighty five, eighty three मतलब इतना पैसा इनको एक एक स्टॉक्स में लगाना होता है। तो ये जो मैनेजर्स है, ये हाईली क्वालिफाई होते हैं और बहुत ही अच्छी उनकी परख होती है, तब जाके ये इतना पैसा लगा पाते हैं, क्योंकि पब्लिक का पैसा है, ऐसे नहीं लगाया जा सकता, राइट। तो रेपुटेशन का भी सवाल होता है, लेकिन जब अमाउंट बहुत ज़्यादा हो जाता है तो फिर उसी हिसाब से हमें हाईली क्वालिफाई बंदों की भी ज़रूरत पड़ती है। तो दोस्तों ये आपके होल्डिंग्स दिखा दी, जितने भी स्टॉक्स हैं इनमें से आप कोई सा भी stock सेलेक्ट कर सकते हो। लेकिन एक सवाल ये है कि भाई जिसको नॉलेज नहीं है वो कर सकता है, कोई इशू नहीं है भाई, पाँच हज़ार लगाने, मुझे नॉलेज नहीं है, मेरे पास बहुत पैसा है, मैं फालतू के झमेले में नहीं पड़ता, और मुझे सीधा बता दो जी कौन सा खरीदना, हम खरीद के डाल देते हैं, मेरे पास पाँच लाख है, दस लाख है, बीस लाख है, कुछ लोग होते हैं ऐसे। चलिए उनके लिए ठीक है, आप इनमें से कोई सा भी खरीदिए, उसको उठा के डाल दीजिए, लेकिन कभी भी पैसा किसी एक stock में ना लगाएं। सबसे पहली बात, पोर्टफोलियो बनाना है। पोर्टफोलियो कम से कम आपका 10, 15, 20 स्टॉक्स का होना चाहिए, अलग-अलग सेक्टर के 15-20 स्टॉक्स होने चाहिए। तो आप अलग-अलग सेक्टर के इसमें से आप स्टॉक्स एक-एक करके सेलेक्ट कर लीजिए और 5-7 स्टॉक्स में आप सिंपली पैसा लगा दीजिए। एक तरीका तो ये है। दूसरा तरीका क्या है, आप इसमें थोड़ी सी technical analysis की मदद ले सकते हैं कि भाई जो stock अभी रिसेंटली 200 के नीचे जाके ऊपर आया हो तो उसको खरीद सकते हैं, तो वो एक अच्छा है। और एक बड़ा एक अच्छा मैं आपको दूंगा, आईसीआईसी का म्यूचुअल फंड है, तो सबसे ज़्यादा होल्डिंग इनकी आईसीआईसी बैंक की है। आप देखेंगे तो 7% होल्डिंग इनकी आईसीआईसी की है, 163 करोड़ की। तो आप इसी से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि जब आईसीआईसी का म्यूचुअल फंड ही डेढ़ अरब रुपया उसके अंदर लगा के बैठा है तो कितना उनको विश्वास है, उनको बैंक, उनको पता है कि अगर आपकी दुकान है तो आपको पता है कि मेरी दुकान में कितना पैसा मैं कितना कमाता हूँ और आगे उसमें ग्रोथ हो रही है तो मैं आगे जाके और अच्छा कमा सकता हूँ। तो ऐसी आईसीआईसी वालों को पता है कि मेरा बैंक जिस पोजीशन पर है तो आगे चल के वो बहुत अच्छी पोजीशन पे जाने वाला है और बहुत ही अच्छा रिटर्न आएगा, तो ऑब्वियसली बात है stock का प्राइस बढ़ेगा। तो इस चीज़ से आप बड़े अच्छे से जज कर सकते हो कि जिसमें ज़्यादा होल्डिंग कर रखी है म्यूचुअल फंड ने, आप आईसीआईसीआई में सबसे ज़्यादा होल्डिंग करके तो ऑब्वियसली बात है कि आप आईसीआईसीआई का परचेज कर सकते हो stock.
और plus second Bharti Airtel, Power Grid Corp, मतलब स्टार्टिंग के तीन चार पाँच में से भी आप stock को सिलेक्ट कर सकते हो। आप इस तरीके से भी stock को सिलेक्ट कर सकते हैं, ये एक दूसरा तरीका है। इसके अलावा एक तीसरा तरीका भी है, वो भी मैं आपको बताऊंगा। मान लीजिए सबसे ज़्यादा होल्डिंग आईसीआईसीआई बैंक की थी, आपने एक stock तो आईसीआईसीआई का यहाँ से परचेज कर लिया, राइट। आईसीआईसीआई के म्यूचुअल फंड ने भाई रिकमेंड करा, उनके जो मैनेजर्स थे उनके हिसाब से आईसीआईसीआई बहुत अच्छा stock है और सबसे ज़्यादा होल्डिंग उन्होंने उसके ऊपर डाली, राइट। आप थोड़ा सा बैक करते हैं, वापस हम म्यूचुअल फंड वाले टैग पे आते हैं। अब कोटेक वाला सेलेक्ट कर सकते हो आप, कोटेक वाला भी अच्छा चल रहा है, वो भी रैंक एक पर है। आप एक बार इसकी होल्डिंग सर्च कर सकते हैं। अब एक stock तो आपने उसके रिकमेंडेशन से खरीद लिया। अब ये देखिए, अब इसने सबसे ज़्यादा होल्डिंग एच डी एफ सी पे डाल रखी है। अगर आप देखेंगे H D F C, I T C, Reliance है, हीरो है, तो आप इसमें से भी आप जो हाई होल्डिंग वाला है आप उसको खरीद सकते हैं, राइट। तो इस तरीके से आप एक अच्छा fundamental stock आप इसमें सेलेक्ट कर सकते हैं और इन fundamental स्टॉक्स के अंदर से भी आप अपनी तरफ से जो भी आप चीज़ सेलेक्ट करना चाहते हैं, over valued, high valued, plus आप market mojo में जाकर सर्च कर सकते हैं इन स्टॉक्स को, जिसकी भाई तीन आपको ग्रीन लाइट दिखी तो आप उसमें से सेलेक्ट कर लीजिए। प्लस जो लोग नए हैं, जो market mojo को नहीं जानते, जो 200 EMA को नहीं जानते, तो उन दोनों के लिए मैं एक नीचे लिंक दे रहा हूँ डिस्क्रिप्शन पे, आप उस लिंक पे जाके उन दोनों वीडियोस को देख सकते हैं, तो वो आपको समझ आ जाएगा कि 200 की technical analysis की moving average की स्ट्रेटजी क्या है, प्लस market mojo dot com क्या है। तो वो दोनों वीडियोस आपको देख लीजिए, तो ये आपको समझ में आ जाएगा कि मैं किस चीज़ की बात कर रहा हूँ। तो बड़ा ही सिंपल और आसान सा तरीका है भाई आम लोगों के लिए, हम जैसे लोगों के लिए जो ज़्यादा फ़र्क नहीं रखते, हमारा सर्विस पर ज़्यादा फोकस है, क्योंकि मेरे हिसाब से हर आदमी को मार्केट के अंदर पैसा लगाना चाहिए, शेयर मार्केट में पैसा लगाना, कोई रिक्शा चलाने वाला भी है तो उसको भी डीमैट खुलवाना चाहिए, वो चाहे दस रुपये ही लगाए डेली का, वो भी चलेगा। और इसके बारे में मैं बड़ी एक सिंपल सी एक वीडियो बना के लेकर आऊँगा, जो काफ़ी लोग जो मिसगाइड होते हैं मार्केट के अंदर ट्रेडिंग को लेकर के, मतलब ट्रेडिंग की तरफ ज़्यादा अट्रैक्शन जाता है, तो वो अट्रैक्शन में हटाने की थोड़ी सी आपकी कोशिश करूँगा, उससे थोड़ा सा आपको मज़ा आएगा। ट्रेडिंग करिए, ऐसा नहीं है कि मैं नहीं कहता कि मैं खुद भी ट्रेडिंग करता हूँ, मैं इंट्राडे भी करता हूँ, शॉर्ट टर्म भी करता हूँ, मैं investing में तीनों काम करता हूँ, लेकिन एक कहते हैं ना कि जब लोहा गर्म होता है तब वो थोड़ा मारना चाहिए, तो वही काम करता हूँ मैं जब जो चीज़ गर्म होती है। investing तो हर टाइम के लिए है, कभी भी करिए। आप आज चाहते खरीदना चाहते हैं तो मार्केट जैसी ही ओपन होगी आप तभी खरीदिए। investing में कोई ऐसा कुछ नहीं है, पाँच रुपये नीचे अभी है, हो जाएगा कोई दिक्कत नहीं, आगे दस रुपये ऊपर भी हो जाएगा। investing का कोई टाइम नहीं होता खरीदने का।
jhunjhunwala साहब कहते हैं आप डेली stock खरीदिए, कोई ऐसा टाइम नहीं है, किसी को नहीं पता मार्केट कहाँ जाएगी, किसी को नहीं पता कि मार्केट क्या करने वाली है। आप stock को डेली खरीदिए, हर मार्केट सिचुएशन में आप stock को खरीदेंगे तो कुछ stock बड़े में होंगे, कुछ डाउन होंगे, तो वो साइकिल चलता रहता है, राइट। तो ये एक वीडियो से आपको काफ़ी हद तक मदद मिलेगी एक अच्छे fundamental stock पे रिसर्च करने में। जो लोग रिसर्च कर रहे हैं तो आप fundamental स्टॉक्स, इन स्टॉक्स के अंदर से एक अच्छा stock चुनने की कोशिश करिए और अपने पोर्टफोलियो में उसको ऐड करिए, राइट। नेक्स्ट वीडियो में आपके लिए एक बहुत ही मज़ेदार वीडियो लाने वाला हूँ। थोड़ा सा आपका दिमाग खुलेगा उस वीडियो को देखने के बाद कि investing और ट्रेडिंग में क्या फ़र्क है, राइट। तो वो थोड़ा सा आप समझेंगे और कोशिश मेरी रहेगी कि थोड़ा सा जो ट्रेडिंग की तरफ ज़्यादा अट्रैक्शन है तो वो अट्रैक्शन investing की तरफ ज़्यादा मैं खींच करके लाऊं, राइट। चलिए आज के लिए इतना ही। Good bye and God bless you friends.